Hi, I'm Sushmita Banerjee. दुनिया बहुत ज़्यादा नेगेटिव होती जा रही है और कहीं ना कहीं उसका प्रभाव हम पे भी पड़ रहा है और हम भी नेगेटिव हो रहे हैं। इसीलिए आज मैं आपको पांच तरकीब बताऊंगी जिससे आपकी positive energy बढ़ जाएगी। तो video को पूरा देखना। और दोस्तों, पिछली बार मैंने video बनाई थी कि आप पॉर्न एडिक्शन कैसे छोड़ सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, सेल्फ कॉन्फिडेंस। आत्मविश्वास पॉजिटिविटी की पहली सीढ़ी होती है। अगर आप ये सोचो कि मुझसे कुछ नहीं होता, मैं ये नहीं कर पाऊंगी, तो आपका स्ट्रेस बढ़ जाएगा, दुख बढ़ जाएगी, ज़रा भी अच्छा नहीं लगेगा। पर अगर आप ये सोचो कि हाँ, मैं ये कर पाऊंगा, बिल्कुल भी पीछे नहीं हटूंगा, तो आपको अच्छा लगेगा और आपकी अंदर की positive energy बढ़ जाएगी। नंबर टू, रिमूव नेगेटिव्स। अगर आप एक अच्छी शुरुआत करने जा रहे हो लेकिन आपकी बुरी चीज़ें, बुरे सोच, बुरी आदतों ने आपको पीछे से जकड़ के रखा है, तो आप आगे नहीं जा पाओगे। इसलिए पहले आपको अपने अंदर के सारे बुरे चीज़ों को निकालना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छी शुरुआत कर सकोगे, अच्छे रास्ते पे चल पाओगे और खुश रह पाओगे। नंबर थ्री, positive attitude. बहुत लोगों को ये गलतफहमी है कि एटीट्यूड रखना गलत है, लेकिन एटीट्यूड गलत नहीं है। एटीट्यूड दो तरह के होते हैं, positive attitude और नेगेटिव एटीट्यूड। अरे मुझे इससे बात नहीं करनी, मैं इससे ज़्यादा बेहतर हूँ, तो ये है नेगेटिव एटीट्यूड जो कि गलत है। मुझे तो सबसे बात करनी है क्योंकि सबसे मुझे कोई ना कोई सीख मिलती है। तो ये है positive attitude जो कि हम सब में रहना चाहिए। नंबर फोर, पीस, शांति। ये शब्द सुनते ही अच्छा लगता है ना? तो सोचो अगर हमारे पास सच में शांति हो तो कितना अच्छा लगेगा। हाँ, अगर आपकी कोई एक्स गर्लफ्रेंड का नाम शांति है तो बात अलग है।
अगर हम थोड़ी देर के लिए भी शांत होके बैठे तो माइंड रिफ्रेश हो जाता है, हम शांत होके सोच पाते हैं, भलाई बुराई के बीच अंतर कर पाते हैं और अच्छाई के रास्ते में चल पाते हैं। और अगर आप चीखते चिल्लाते मारपीट करते रहोगे तो ना आपको मन की शांति मिलने वाली है और ना आपकी एक्स गर्लफ्रेंड वापस आने वाली है। तो एटलीस्ट थोड़ी देर के लिए ही शांत होके देखो, अच्छा लगेगा। Number 5, be with positive people. हम जैसे भी इंसान के साथ रहते हैं उनका प्रभाव हम पे ज़रूर पड़ता है और हमको पता भी नहीं चलता। इसलिए बुरे लोगों के साथ मत रहो, क्योंकि उससे आप भी नेगेटिव हो जाते हो। और यहाँ पे कोई <laughs> नेगेटिव नेगेटिव मिलके पॉजिटिव नहीं होने वाला। लाइफ है भाई, मैथ का फॉर्मूला नहीं। तो हर वक्त अच्छे लोगों के साथ रहो, अच्छा सुनो, अच्छा कहो, अच्छा देखो। जो परिवर्तन आएगा ना, आप खुद ही देख के समझ जाओगे। तो दोस्तों, ये 5 पॉइंट्स आपकी positive energy को जगाने में ज़रूर हेल्प करेगी। दुनिया नेगेटिव है तो हम कैसे positive रह सकते हैं? भूलो मत, गोबर में भी कमल खिलते हैं। अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and stay positive.